ने राधे राधे दोस्तों तो सुर्फा के जंग की तैयाली हो चुकी है, जंग солн조 होता है हम लोगोगे लिए उठो और फिर लगजाओ की बेटे को क्या देना है क्याmakers खिलाना है क्या भेजना है इसको लेकर तो उसी में आज बनाने जा रही हूं मैं क्या देखिए यह ब्राउन ब्रेट यानि आटा ब्रेटी से बोलते हैं और यह है बटर और यह है चीज या पनीर जिसको बोलिए साथ में लिये हैं उबले आलू जिसको दो छोटे आलू को हम इसको मैस कर दिये हैं क्यों लेकिन ऐसे बाहर में लंच बॉक्स में पता चलता है सारे वेज़टेवल गिर जाते हैं नीचे और टीफिन बॉक्स में ही रह जाते हैं और ब्रेड खा लेते हैं तो इस वैसे इसको मैस कर दी हैं ताकि सारा जो भी वेज़टेवल हो इसने भी हम और मिलाएंगे शिमलंगी प्यास डालेंगे और देखेंगे तो टमाटर भी बारिक बारिक काट कर डालेंगे गाजर नहीं बिलाकर देते हैं लेकिन अभी पनीर और बटर से ही काम चलाना पड़ेगा और थोड़ा सा डालेंगे यह केचप पहले यहां दो चली समडिया है इसको अच्छ ऑपर बटर डाले इसको अच्छ चेर से मिला और उसके बाद आगे देखते हैं क्या करते हैं और अब यह ब्रीड स्प्रीड कर दिया है अब इस पर मैं डालूंगी यह जो अलू मैंने मेश करके रखी हुई थे वो कि दोनों पर नहीं डालना है क्योंकि इसको फिर कवर करना है और यह बहुत ज्यादा फिर मूटा बन जाएगा तो फिर दिक्कत होगा ले जाने में उसके उपर से थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट थोड़ा जीरा पाउडर आप अगर चाहें तो चाट मसला भी डाल सकते हैं लेकिन हम तो नहीं डालेंगे क्योंकि इशान के लिए बना रहे हैं तिसान बहुत कुछ इस तरह का खाना पसंद नहीं करता इसके उपर से हम डालेंगे थोड़ा से केचप इसके उपर से हम डालेंगे यह जो सिम्दा मिर्चर प्याज हम काटके रखेंगे यह यह हो गया इसके उपर से आप थोड़ा सौर एक पिंच ब्रैक सॉल्ट टाल दें इसके उपर हम डालेंगे यह चीज इसको हमने कदुकस कर लिया है तो आप ऐसे डाल सकते हैं या स्लाइस बना के भी डाल सकते हैं तो अभी हम ऐसे ही डालेंगे क्योंकि हम यहाँ पर सबज कि बट् millennials विख्लय कर सके सके हैं यहाँ है कि वह उसके बारेंगे हम कहले हम इसको बारिक बारिक काट है तो स्लाइस करते तो निकाल देता उसको अलग करके खाता ब्रेट क्हाता सिर्फ इस वह मिसी वह जाए नाने में हुआ है अब यह दूसरा ब्रेट भी जो बटर लगा के रखे हैं वह भी इसके उपर जाएगा और इसको करते हैं सेक कर रेडी तो यह इसको हम सेक चुके हैं तो यह बिल्खुल ऐसा हो गया है इसको बटर डालके लिये हैं अच्छे से काफी कुरकुड़ा और अच्छा टेस्टी हो गया गरम खारे में तो खैर बहुत ही अच्छा लगता और हिल्दी भी है लेकिन घुकी इसको टि फिन में लंच वर नालना है ये थोड़ा सब ठंदा होगे गरम है तो इसको फिर काट कर और लुझ कर देंगे हम पैक कर देंगे ये मैंने इसके दो पीसिस कर दी है ये का पला की दिए कर काटके का भी सबसाइन कर यह अब बथा है। इशान के जाने के बाद हम आ गए हैं च्छत पर मतलब इस बीच में आदे गंटे 45 मुझे से गय हुए हुए है आठ बज रहे हैं इस बीच में मैंने सबजी भी बना ली है और आट वाट मिला के तो रख दी दिये हैं यूगि वो सेंड्विस लेगा था तो यह नहीं हम लोग इंट मैं आ यह रहा हुए है तो आ रहяг मुझे जो आ हमीटी में जमीन में जो आ मतलब अब इसे ही देख लीजे ये गुड़हल का है दो प्लांट लगाए थे एक जो हलका पीला जैसा होता है और एक लाल जो होता है गुड़हल का फुल लेकिन बड़ तो इसमें आ रहे हैं लेकिन वैसा ग्रोथ हो नहीं पा रहा है उपर से ये भी है कि गिलहरी खा जाती है जब टाभ लगा देरें अपना पानी जब तक वठे जा रहा है मतलब ब्लैंट में डाल रहे हैं तब तक बैठे हैं यहां सोच रहे हमको सोच रहे एक बहुत ही अच्छय गाना याद आ रहा है है कि आप लुक्त सुनना चाहेंगे दिवाग एक नमरेख खराब हो गया जाहाओं नेनो तले धूआ चले पता नहीं ऐसे है ना शाय लेकिन अभी मुझे यहां धारा है पैरो तले ज्वाला जले ज्वाला जले बिल्कुल यही हाल है अभी गर्मी के कारण बहुत तेज धूप है एक दम चिल चिलाती धूप इतना ख़्राब ना की क्या बता है चले अब तो मेरे सारे काम हो गये और आज से छट से आये तो ऐसा लग रहा था जैसे बेवोसी हो जाएंगे इतनी तेज धूप है ना अमा भी नीचे से आवाज दे रहे थी कि क्या हो रहा है धूप में आजाओ आजाओ बुले क्या करे समय नहीं मिलता फिर बाद में याद दूप का ऐसा है ना कि 6 बजे सारे 6 बज तक गर्मी लगती है तो चाहते जाने का फिर मन भी नहीं होता है बोले सुबह ही डाल दे पौध हमें पानी थोड़ा क्योंकि उसके बाद तो फिर आकर नहालेंगे तो मन फ्रेस हो जाएगा तो इसी वैसे चले गए और आज इसान पेपर है फर्स्ट है और थोड़ा सा मैथ में उसको प्रॉब्लम है पता नहीं कि आता हुए चीज भी कैलकुलेशन करने में फिर से गलत ही कर देता है बार बार उसको समझाते हैं बार बार मतलब मेथड बताते हैं फिर भी इसी वार से संजु को ट्यूसन भी पढ़ाने के सबर्स्ट है जा सकता है तो है ह tools करते हैं 2020 करते हैं जोकिस पार दो आपकिस बहुतर करते हैं और और मिलते हैं कल आप से और आप यह पने बच्रक को कुछारे-तरीके से सेंड़वीच बनाकर खिला है उन्हें भी क्या अच्छा लगएगा आपको ओछ लगए बरिदिन काल क केर बाई बाई